असलाम उलेकुम YouTube फैमिली वेलकम है आप सभी का Art of Cooking YouTube चैनल में तो आज मैं आपके साथ बिल्कुल बजार जैसे गाड़े दही की रेसिपी शेयर करने वाली हो बहुत से लोगों को ये problem होता है कि दही गाड़ा नहीं जमता खटा हो जाता है और मीठा भी बिल्कुल नहीं होता तो इन सारे problem का solution आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि किस तरह से दही को जमाया जाए तो वो बिल्कुल गाड़ा जमे और साथ इसाथ मीठा भी हो तो उसके लिए आपने इस रेसिपी को फुल वाच करना है तो चलें आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं बिसमिल्ला इरहमान इरहीम तो दही जमाने के लिए यहां पे मैंने लिया है 150 लिटर दूड़ फुल फैट मिल्क का यहां पे मैंने इस्तमाल किया है ये कच्चा दूद वो ही है जो हम बजार से लेकर आते हैं अब हम क्या करेंगे कि इस दूद को तकरीबन साथ से आठ मिनट के लिए इस तरह से फैंटते हुए पकाएंगे इतना इस दूद को हमने यहां पे पकाना है कि यह तकरीबन सवा लीटर तक रह जाए तो देखें ते करीबन आठ मिनट के करीब मैंने इस दूद को इस तरह से फैंटते हुए पका लिया है और इसके ओपर जाग भी आ गई है अब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को आफ कर देंगे और इस दूद को उस बरतन में ट्रांसफर करेंगे जिसमें हमने इसको जमाना है तो मैं यहां पे मटी की कनाली का इस्तमाल कर रही हूँ आप चाहें तो किसी भी स्टील के बरतन का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब इस गरम गरम डूद को इस मटी की कनाली में डाल देंगे तो सारा दूद यहां कनाली में मैंने डाल दिया है अब हम क्या करेंगे कि इस दूद को इतना फैंटेंगे कि इसकी जो मलाई है वो एक तो जाग की सूरत में उपर आ जाए और साथ ही साथ ये दूद थोड़ा सा नीम गरम सा हो जाए तो तक्रीबन दो से तीन मिनट के आसपास इस तरह से फैंटे हुए इस दूद को हलका सा ठंडा करेंगे तो देखें यहाँ पर मैंने तीन मिनट इस दूद को फैंटा है और अच्छे से जाग भी इसके उपर आ गई है अब हम क्या करेंगे कि अंगली की मदद से इस दूद को पहले चेक करेंगे अगर 5-7 सेकंड उमली जो है वो हमारी इस दूद में रह जाए और हमें हलकालका सा नीम गरम फील हो तो इसका मतलब है कि हम इस दूद को जाग लगा सकते हैं तो देखें यहाँ पर दूद नीम गरम सा है अब हम इसे जाग लगाएंगे तो यहाँ पर मैंने रूम टंपरेचर पर रखा हुआ दही लिया है मीठे दही का हमने इस्तमाल करना है खटे दही का जाग बिलकुल नहीं लगाना तो अब बस हमने क्या करना है कि सिर्फ दो चमच दही के इसमें से लेने है और इस दूद को जाग लगाना है अब यहाँ आपने इस बात का ख्याल रखना है कि इस दही को आपने पूरे दूद में इस तरह से मिकसनी करना चमच के साथ साइड से इसके अंदर डालेंगे दही को और हल्का सा एक बार हिला देंगे अब हम क्या करेंगे कि इस दूद को उपर से कवर करेंगे किसी भी धकन के साथ आपने इस दूद को कवर कर देना है फिर हमने क्या करना है कि एक मोटा सा कपड़ा लेना है जिसमें हमने इस बटन को लपेटना है तो देखें अच्छे से मैंने इसे इस कपड़े से लपेट दिया है अब क्या करेंगे कि किसी गरम जगा पे इसे रखेंगे तकरीबन 4-6 गंटे के लिए हमने इसे रखना है तो अब यहां तकरीबन 5 गंटे के बाद मैंने इस देही को चेक किया है तो देखे देही यहां पे अच्छे से जम चुका है, अभी हमने इसे इसे इस्तमाल नहीं करना, पहले हम इसे तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा करेंगे, तो अब मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी, तो तकरीबन तीन घंटे के आसपास मैंने गाड़ा देही हमने घर पे बना के त्यार किया है, तो बस यह चोटी चोटी सी टीप्स हैं जिनको आपने फालो करना है, अब आप चाहे तो इस देही को पराठे वगएरा के साथ ले सकते हैं, चाहे तो आप इसकी लसी बना सकते हैं, मैंने यहां पे देही के अंदर शक्क को भी आल पे कर दें नेक्स्ट रेस्पी तक के लिए मुझे दीजिये इजाज़त दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हाफिज